नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपका YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वो है यस बैंक। यस बैंक के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज है 21 दिसंबर रात के 8:30 बजे मार्केट ऑफ हो चुकी है, बट यस बैंक के अंदर काफ़ी लोग काफ़ी टाइम से बहुत पोटेंशियली यानी वेट के साथ पेशेंस के साथ इसमें होल्ड रखे हुए हैं। उनको आशा है कि आने वाले टाइम पे ये बैंक अच्छा रिटर्न देगा और अपने लॉस से प्रॉफिट में जरूर आएगा, तो अच्छे रिटर्न भी देगा बैंक। तो आपका और मेरा मानना सेम है, क्योंकि ये बैंक जिस तेज़ी से गिरा था, इसमें जो फ्रॉड हुआ था वो फ्रॉड को धीरे धीरे यस बैंक का जो मैनेजमेंट है वो धीरे धीरे रिकवर भी कर रहा है और काफ़ी 2 साल से काफ़ी चीज़ों में इंप्रूवमेंट भी ला चुका है यस बैंक। तो आप और हमको कुछ नहीं करना है, यस बैंक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके छोड़ देना आपको, क्योंकि यस बैंक एवरी क्वार्टर कुछ ना कुछ ऐसे स्टेप ले रहा है जिससे यस बैंक को प्रॉफिट हो, यस बैंक अपने कर्जे से वापस आए, यानी अपने लॉस से प्रॉफिट में आएगा यस बैंक। और यस बैंक की सबसे अच्छी स्पेशलिटी क्या है, यस बैंक कॉर्पोरेट सेक्टर को बहुत अच्छा सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। आपने देखा हो कितनी भी पेमेंट गेटवे होते हैं मोस्टली यस बैंक से ही लिंकअप होते हैं। तो ये चीज़ समझने वाली होती है, कॉर्पोरेट सेक्टर को जो डील कर रहा है वो बैंक है, और सबसे बेस्ट सर्विस देने में बैंक है यस बैंक। इतना सब कुछ होने के बाद भी यस बैंक आज भी अपनी सर्विस बहुत अच्छी दे रहा है। आप इनके बैंकिंग एरिया में जाओगे तो आपकी इनकी सर्विस से ही समझ आएगा यस बैंक की सर्विस किस हिसाब से है, उनका मैनेजमेंट किस हिसाब से वर्किंग करता है, आपको खुद ही एक्सप्लेन हो जाएगा। तो दोस्तों हर चीज़ के बाय शेयर को मार्केट में आपको आते हैं तो मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका कुछ फिलोसफी भी समझनी चाहिए शेयरों की, कि उसकी फिलोसफी क्या है, मैनेजमेंट क्या है, ये सब चीज़ें देख के ही किसी कंपनी में शेयर इन्वेस्ट करना चाहिए और लॉन्ग टर्म के पर्पज से। अब मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पे यस बैंक के अंदर अच्छे अप ट्रेंड देखने को मिलेंगे। क्यों, थोड़ी देर में बताऊंगा आपको, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए यार, मैंने यस बैंक की वेबसाइट ओपन कर रखी है, तो यस बैंक के बारे में आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं कि यस बैंक क्या है। देखिए बेसिकली यस बैंक का नाम ही बैंक से ही समझ आ रहा है, बैंकिंग सेक्टर का शेयर है। तो चलिए ज़्यादा समय ख़राब नहीं करता, मेन पॉइंट पे बात करते हैं। तो ये देखिए मैंने गूगल पर ओपन कर लिया Yes Bank Ltd का। तो आज ये 2.5% की तेज़ी के साथ बंद हुआ है। तेज़ी की वजह भी समझेंगे, लॉन्ग टर्म के पर्पज से क्यों बोल रहा हूँ मैं इसको इन्वेस्ट करके रखना। आपने अपने लेके रखा हुआ था, डेफिनेटली इसमें होल्ड रखिए। देखिए शेयर को लेके बस भूल जाइए, आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर दीजिए। जैसे अब देखते हैं ना, कोई 10,000 लगाए थे विप्रो में, आज उसके 10 करोड़ हो चुके हैं। तो ऐसी यस बैंक के अंदर ऐसा एक टाइम आएगा कि भाई आपने एक लेवल पे टाइम पे देखो, हर किसी में उतार चढ़ाव होता है, पर बैंक बंद नहीं हुआ है। समझिए इस बात को कि बैंक बंद नहीं हुआ है, बैंक में फ्रॉड हुआ है, बैंक बंद नहीं हुआ है, बैंक में मर्जर हुआ है, बैंक में इन्वेस्टर फिर से आए, वापस आए, बैंक को फिर से सपोर्ट किया, बैंक को फिर से खड़ा कर दिया। गवर्नमेंट खुद चाहती है कि बैंक में फ्रॉड ना हो, बैंक को सपोर्ट गवर्नमेंट ने खुद कराया।
तो जितना इसमें वर्स होना था, जितना ख़राब होना था, ये हो चुका है। अब तो ये मूवमेंट है, इसमें बाय करके होल्ड करके पैसे से बैक रखना है और लॉन्ग टर्म के पर्पज से होल्ड रखना है अपने पोर्टफोलियो के अंदर। और जब भी अच्छे रिटर्न देगा तो आप उसमें अपने प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए समझते हैं इसके बारे में। तो आज ये 2-2.5% की तेज़ी के साथ बंद हुआ है। तो आज ये ओपन होता 13 रुपये 5 पैसे पे, हाई मारा 13 रुपये 25 पैसे का, लो मारा 12 रुपये 85 पैसे का। 52 हाई है इसका 19 रुपये का, 52 लो है 10.5 रुपये का। तो इसका ओवरव्यू तो 5 दिन में अभी तक इन्हें हमारे को माइनस में 6.5% रिटर्न दिए हैं। 1 मंथ के अंदर अभी तक इन्हें प्लस में 4% के आसपास रिटर्न दे चुका है ये। 6 मंथ के अंदर अभी तक इन्हें माइनस में 5.5% रिटर्न दिए हैं। अब ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इन्हें 27% रिटर्न दिए माइनस में, और एक ईयर के अंदर अभी तक इन्हें 24% और 5 ईयर के अंदर अभी तक इन्हें 94% माइनस में रिटर्न दिया। मैक्स इसने दिया है ओनली 5% ऑल टाइम में अभी तक इन्हें ओनली 5% रिटर्न दिया अभी तक। देखिए ये यहाँ पे शेयर लिस्टेड हुआ था, 13 रुपये से लिस्टेड हुआ था, आज उसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है, ओनली 5% जब भी दिखा रहा है ये। और इसने हाई कितना मारा है अपना लाइफ टाइम, यानी कि 350-400 तक के लेवल इसने मारे हैं। तो ये चीज़ें समझने वाली होती है। मैक्स इसने हाई मारा 450 के आसपास, बट शेयर में हो गया था कंपनी के अंदर, बैंक के अंदर फ्रॉड हो गया, तो फ्रॉड के वजह से बैंक एकदम से गिर गया, चलता उतार चढ़ा, बाकी गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया, अच्छे मूवमेंट पे चला। अब इसके अंदर न्यूज़ देखिए, न्यूज़ चल क्या रही है, अब देखते हैं इसके अंदर न्यूज़ क्या है। देखिए पहले इसकी होल्डिंग समझते हैं। तो देखिए इसकी होल्डिंग है, इसमें FIS की होल्डिंग है 7.92, DIS की होल्डिंग है 45.87 और पब्लिक की होल्डिंग है 46.21। देखिए प्रमोटर इसकी होल्डिंग क्यों नहीं है, क्योंकि प्रमोटर ने ही पिछली बार प्रमोटर ने इसमें वो किया था, इस वजह से इसमें प्रमोटर की होल्डिंग सारी खत्म हो गई। इसमें DIS यानी डोमेस्टिक इन्वेस्टर आ चुके हैं, तो इस वजह से इस बैंक को फिर से सपोर्ट मिला, फिर से बैंक अप ट्रेंड पे आ चुका था। ठीक है, अब देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए कल के दिन इसके न्यूज़ आई थी, देखिए 20 दिसंबर को इसके अंदर न्यूज़ आई थी, और इसके अंदर न्यूज़ आई थी इन्होंने एक बोर्ड एक मीटिंग हुई है, किसके साथ हुई है, इन्वेस्टर के, डोमेस्टिक इन्वेस्टर के, इंस्टीट्यूट इन्वेस्टर के, ठीक है ना। तो एंटीक्यू स्टॉक ब्रोकिंग लिमिटेड के साथ, इनकी कंपनी का नाम है एंटीक्यू स्टॉक ब्रोकिंग लिमिटेड के साथ इनकी मीटिंग हुई है। देखिए ये इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर के साथ इनकी मीटिंग हुई है, कब तारीख को हुई है, 20 तारीख को। तो एक इंडिकेशन दिखा रहे हैं कि भैया हमारी एक मीटिंग हुई है, थोड़ा इन्वेस्टर इसके अंदर और इन्वेस्ट करने के लिए आ सकता है, तो इन्होंने अपडेट भी दे दिया है। देखिए 20 तारीख को इन्वेस्टर की इन्वेस्ट वो हुई है, मीटिंग हुई है। अब उसके बाद आज जो न्यूज़ आई है उस न्यूज़ का इंपैक्ट आपको कल देखने को जरूर मिलेगा। क्यों, वो समझाता हूँ। पहले आज की न्यूज़ देखते हैं। आज एक न्यूज़, दो न्यूज़ आई है आज की। तो पहली न्यूज़ है इसके अंदर कि Yes Bank board approve raising fund up to 10,000 crore का फंड राइज करने की बोर्ड मीटिंग में अप्रूवल हो चुकी है। 10,000 करोड़ फंड की अप्रूवल मिल चुकी है, बोर्ड मीटिंग हुई है, आज ही हुई है, अभी एक घंटा पहले, तो अप्रूवल मिल चुकी है येस बैंक को। ठीक है, the board of director of the bank Have consider the approve raising of fund by issue of equity share deposit received convert documentary warranty, इस वजह इन सबसे से, ठीक है ना, फंड राइज होगा, इशू ऑफ शेयर से होगा, शेयर से फंडिंग होगी, ठीक है ना, रिटेल इन्वेस्टर से फंडिंग होगी, शेयर होल्डर से फंडिंग होगी, रेगुलेशन से फंडिंग होगी। यस बैंक ने अप्रूवल हो गया, बोर्ड मीटिंग से अप्रूव हो गया, 10 करोड़ 10,000 करोड़ का अप्रूवल मिल चुका है इनको आज के दिन में ही। अभी एक घंटे पहले ही अब आउटकम निकल के आया न्यूज़ का, तो इस न्यूज़ का इम्पैक्ट आपको कल देखने को मिलेगा। कल शायद यस बैंक थोड़ा अप ट्रेंडिंग में जाए, ठीक है। अब एक यस बैंक के अंदर एक ही न्यूज़ चल रही है, ये यस बैंक का जो स्कैम हुआ था, स्कैम केसेस में सीबीआई कोर्ट ने थापर्स की बेल रिजेक्ट करी है, ठीक है ना। जो कि स्कैम के अंदर जो थापर्स थे उनकी बेल रिजेक्ट करी है। 2 घंटे 5 घंटे पहले न्यूज़ आया था। इसका इम्पैक्ट भी है कि भैया फ्रॉड तो किया, आपको बेल नहीं मिलेगी, तो उनकी बेल भी रिजेक्ट हुई है। और यस बैंक के बोर्ड ने अप्रूव करा 10,000 करोड़ की, तो 10,000 करोड़ का जब फंड इनको और मिलेगा तो इनका जो थर्ड क्वार्टर रिजल्ट आएगा उसमें भी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा आपको। वो क्यों बता रहा हूँ मैं, यहाँ पे देखिए आपको कि यहाँ पे ये देखिए इन्होंने लैंडर में, इनके बैंक के लैंडर में अप्रूव हुआ था। जब यस बैंक की रिपोर्ट हुई थी तो इनके सितंबर क्वार्टर के अंदर भी इनको अपडेट मिली थी, तो इंक्रीज करा था इन्होंने कितना सितंबर, देखिए Yes Bank reported F profit after tax 225 crore का क्वार्टर एंडेड सितंबर क्वार्टर के अंदर इन्होंने प्रॉफिट दिखाया था 225 करोड़ का, ठीक है ना, और इंक्रीज हुआ था 74.30% over the year ago period, mainly back lower provision requirements. The bank profit after taxation, bank का आफ्टर टैक्स देने के बाद बैंक का प्रॉफिट हुआ था 129 करोड़ का। तो ये प्रॉफिट मेकिंग आएगी कंपनी डेफिनेटली धीरे धीरे बैंक के अंदर जैसे जैसे न्यूज़ आ रही है, न्यूज़ का इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, तो न्यूज़ डेफिनेटली अप ट्रेंडिंग आएगी। आपको कुछ नहीं करना, बस लेके बैठ जाइए, छोड़ दीजिए इसको, अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके छोड़ दीजिए अपने आने वाले, यानी कि इस शेयर के अंदर तो आप यानी कि एक टारगेट लगा के चलिए, मेरे को 10 ये शेयर आपको 10 साल 1 साल 5 साल के लिए इसको इतने साल के लिए होल्ड करना है। मेरे हिसाब से तो आप 1 साल जरूर इसे होल्ड रखिए, 1 साल बाद इसका अप ट्रेंडिंग आप देखने का मिलेगा। तो 1 साल के बाद 25 के ऊपर भी हो सकता है शेयर, 25-30 रुपये के ऊपर भी मिलेगा आप ट्रेड करता हुआ आपको। जिस तरह से इसके अंदर आप धीरे धीरे ये फंड रेजिंग करेंगे, धीरे धीरे अपना जो उनका लॉस हुआ उसको लॉस को कवर करेंगे, बैंक धीरे धीरे अप ट्रेंडिंग में फिर से वापस आएगा। तो ये दो न्यूज़ आई है आज के दिन में। कल जो इन्वेस्टर की न्यूज़ आई थी वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। अब थोड़ा इसका चार्ट देख लेते हैं, चार्ट के अंदर चल क्या रहा थोड़ा सा, बस ज़्यादा नहीं। तो देखिए यहाँ पे चार्ट पे ये सपोर्ट है, डेली चार्ट ओपन कर रखा है। देखिए चार्ट पे यहाँ पे 12 रुपये पे अच्छी सपोर्ट है और यहाँ पे चार्ट पे 11.5 रुपये पे 11 रुपये पे अच्छी सपोर्ट है। तो इस एरिया के बीच में ट्रेड करा काफ़ी टाइम से, यानी 12 से नीचे नहीं जा रहा और 14 से ऊपर नहीं जा रहा। आपने देखा होगा ये कब कब आया था, ये 16 सितंबर को आया था, उसके बाद से इसी लेवल में ट्रेड कर रहा है, ये देख सकते हैं आप। और अभी भी शेयर अपने अभी बस 100 डेज के नीचे एवरेज मूव के डाउन में ट्रेड कर रहा है, बाकी अब ट्रेंडिंग पे। और शेयर के अंदर वीकली चार्ट देख लेता थोड़ा सा इसका, तो वीकली चार्ट पे ज़्यादा इंडिकेशन ज़्यादा ख़राब नहीं है। ये देखिए वीकली चार्ट पे किस तरह से, यानी कि ये यहाँ से ही अब बस अभी कोई चार्ट is founded नहीं हो पा रहा है। ये देख सकते हैं आपको 20 जुलाई 2020 से ये देखिए आज की डेट में अभी तक चार्ट पे कोई मूवमेंट नहीं, बस ऐसे ही लैंडर चार्ट बना हुआ है। देखिए आप समझ सकते हैं कुछ वो नहीं है, सिर्फ नॉर्मल चल रहा है, चार्ट पे कोई मूवमेंट नहीं है, क्योंकि ये 13 रुपये यानी कि 12 से लेके 15 के बीच में ही ट्रेड कर रहा है, इसलिए मूवमेंट नहीं बन रही है। वीकली चार्ट पे कैंडल उतनी हैवी नहीं बन रही है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको अगर इसमें ले रखा है तो आप प्लीज़ होल्ड रखिए इसके अंदर और इसको पेशेंस साथ बने रहिए शेयर के अंदर, और आप नई फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं। तो आपको इसको अब आने वाले 1-1.5 साल के लिए इसे होल्ड करिए, आने वाले अच्छे रिटर्न देगा। ये 25-30 रुपये से ऊपर भी ट्रेड करेगा आने वाले एक साल के अंदर। तो पेशेंस के साथ इसे बने रहिए। यस बैंक काफ़ी अच्छा है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और गवर्नमेंट भी चाहती है इस बैंक को बाहर उभारने के लिए और इसका मैनेजमेंट भी चाहता है। तो आपको कुछ नहीं करने से होल्ड करके पेशेंस बने रहिए। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.